जी, सर्वप्रथम आप तमाम मीडिया बंधु को बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। जो 60-40 नीति, जो झारखंडियों का हकमार नीति है, जो राज्यवासियों के लिए काला कानून है, जिसके विरोध में jharkhand state student union JSSU पिछले चार महीनों से लगातार कई डिजिटली और फिजिकली आंदोलन को ऐतिहासिक सफल बनाया और आप लोग ने अहम योगदान दिया। इसके लिए सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। और जब पिछले 19 दिन पहले जो हम लोग 17, 18 और 19 अप्रैल को जो हम लोग बहत्तर घंटे का आंदोलन किए थे, जो ऐतिहासिक सफल हुआ, पूरे राज्य भर से समर्थन मिला, उसके बावजूद वर्तमान सरकार हमारी मांगों को लेकर के एक बयान तक नहीं दिया है। यह बहुत दुख की बात है। और पूरे राज्य के छात्र आगामी रणनीति को लेकर के इंतजार कर रहे थे और हम लोग लगातार कई क्षेत्र से, चाहे वो सोशल मीडिया के माध्यम से, फेसबुक व्हाट्सएप से माध्यम से हम लोग सभी राज्य के छात्रों से राय भी मांगा और सब तरफ से राय आने के बाद कल यानी जो है कि हम लोग संथाल परगना की धरती में दुमका में हम लोग पूरे राज्य भर के चौबीसों जिला के छात्र नेतृत्वकर्ता, संथाल परगना के समाज सेवीगण और खास करके जो संथाल क्षेत्र के जो सुव्यवस्था ग्रामीण को चलाने वाले जो हमारे माझी हड़ाम होते हैं, जो मज जग माझी होते हैं, जो प्राणिक होते हैं, जो नायकी होते हैं, जो कुड़ाम नायकी होते हैं और जो गणित होते हैं, सभी कोई मौजूद थे। और दिन भर हम लोग का महामंथन हुआ कल दुमका में, संथाल परगना की धरती, सिद्धू कान्हू चांद भैरव फूलो झानो की धरती में। और अंततः सार्वजनिक तौर पर पूरे सभी लोगों का, पूरे jharkhand प्रदेश का सर्वसहमति से हम लोग एक आंदोलन का निर्णय लिए हैं, जो आंदोलन तीन चरणों पे होगा। जो पहला चरण जो होगा वो 10 मई से 25 मई तक होगा, 15 दिनों का। दूसरा चरण जो होगा 26 मई से 6 जून तक का, 10 दिनों के लिए। और जो तीसरा चरण हम लोग का अंतिम चरण होगा वो 3 दिनों के लिए होगा। तो प्रथम चरण जो 10 मई से 25 मई तक होगा, पूरे jharkhand प्रदेश के इक्यासी माननीय विधायक महोदय और 14 माननीय सांसद महोदय से हम लोग हमारी मांग को लेकर के समर्थन पत्र प्राप्त अभियान चलाएंगे।
जितने भी विधानसभा है, जितने भी लोकसभा है, उस स्थानीय विधायक और स्थानीय संसद के स्थानीय लोगों के द्वारा जन समर्थन प्राप्त किया जाएगा। यह हमारा अभियान पंद्रह दिनों तक चलेगा और तो पर भी हमारी मांग सरकार नहीं मानती है तो उसके ही जस्ट अगले दिन 26 मई से 6 जून 10 दिनों तक जैसे हमारे पारंपरिक आंदोलन होता था अंग्रेजों के विरुद्ध, जैसे हुल क्रांति हो, हमारा चुआड़ विद्रोह हो, पहाड़िया विद्रोह हो, संथाल विद्रोह हो, ऐसे तमाम जो यहाँ का विद्रोह हुआ करता था अंग्रेजों के खिलाफ, जिस पारंपरिक ढंग से उसी पारंपरिक तरीके से हम लोग सकुआ का पत्ता ले लेकर सभी हाट सभी बाजार में घूम घूम के नगाड़ा बजाएंगे और jharkhand राज्य में सकुआ का डाली लेकर के नगड़ा बजाने का मतलब होता है कि jharkhand खतरे में है। क्या हो गया, विकराल संकट में आ गया है। इसी उम्मीद से पूरे jharkhand के लोग एक साथ खड़ा होते हैं और अपना हक अधिकार को लेकर के सजग होते हैं। तो ये पूरा हमारा जो 60-40 nai chalto, बाहरी राज nai chalto, हकमार नीति nai chalto, इसको लेकर के जैसे हम लोग पूर्व से आप लोग के चैनल के माध्यम से कह रहे हैं कि छात्र महासंकट पे है, अब यह लड़ाई महज छात्रों तक सीमित नहीं रहेगा, यह लड़ाई अब हमारे अभिभावक लड़ेंगे। राज्य के गरीब किसान मजदूर जो खेत खलिहान जंगल झाड़ में काम करते हैं, जो लेबर कूली खलासी का काम करते हैं, जो मिस्त्री का काम करते हैं खेत खलिहान में, वैसे लोग अब इस लड़ाई का नेतृत्व को संभालेंगे। यहाँ के हमारे माताएं बहनें महिला पुरुष आदिवासी मूलवासी सभी जनजाति सदान सभी कोई मिलजुल के इस आंदोलन को नेतृत्व प्रदान करेंगे, क्योंकि राज्य के छात्र महासंकट हैं और यह समर्थन हम लोग को प्राप्त करके हम लोग ये ऐलान कर रहे हैं। क्योंकि आज हम आप लोग के चैनल के माध्यम से स्पष्ट कर देना चाहते हैं, हम लोग का जो आंदोलन है तो बाहरी राज nai chalto, हकमार नीति nai chalto, इसको लेकर के जैसे हम लोग पूर्व से आप लोग के चैनल के माध्यम से कह रहे हैं कि छात्र महासंकट पे है, अब यह लड़ाई महज छात्रों तक सीमित नहीं रहेगा, यह लड़ाई अब हमारे अभिभावक लड़ेंगे। राज्य के गरीब किसान मजदूर जो खेत खलिहान जंगल झाड़ में काम करते हैं, जो लेबर कूली खलासी का काम करते हैं, जो मिस्त्री का काम करते हैं खेत खलिहान में, वैसे लोग अब इस लड़ाई का नेतृत्व को संभालेंगे। यहाँ के हमारे माताएं बहनें महिला पुरुष आदिवासी मूलवासी सभी जनजाति सदान सभी कोई मिलजुल के इस आंदोलन को नेतृत्व प्रदान करेंगे, क्योंकि राज्य के छात्र महासंकट हैं और यह समर्थन हम लोग को प्राप्त करके हम लोग ये ऐलान कर रहे हैं।
चूंकि आज हम आप लोग के चैनल के माध्यम से स्पष्ट कर देना चाहते हैं, हम लोग का जो आंदोलन है यह यह आंदोलन कहीं भी किसी प्रकार से किसी भी रूप से कोई आंदोलन जो है कि यह राजनीतिक का स्वरूप नहीं है। यह आंदोलन कतई भी किसी पार्टी का विरोध न किसी पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए है। यह आंदोलन किसी सरकार के भी विरोध नहीं है। यह आंदोलन अपने आप को बचाने का है। यह आंदोलन jharkhand के भविष्य को बचाने का है। यह आंदोलन खुद को बचाने का है। यह आंदोलन सरकार के विरोध नहीं बल्कि सरकार के नीति के विरोध है। और इस आंदोलन से चाहे सरकार से जुड़े लोग हों, विपक्ष से जुड़े लोग हों, तमाम लोगों को फायदा होगा। क्योंकि यह जो राज्य देख रहे हैं, यह राज्य मान लिया कि हमारा एक शरीर की तरह है और इस राज्य में शरीर के अंदर के जो हमारा हार्ट है, किडनी है, लीवर है, वही खतरा में हो जाएगा तो फिर ये शरीर किस काम का होगा। इसीलिए ये शरीर रूपी राज का में जो ये लोग रूपी हार्ट, किडनी, लीवर है, ये खतरे पे हैं। यदि हम यहाँ का लोग ही खतरा में होगा तो फिर यहाँ सरकार क्यों और किस लिए। इसीलिए संथाल परगना से लेकर पूरे कोल्हान प्रमंडल, पलामू प्रमंडल, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल के सभी नेतृत्वकर्ता शामिल थे और सर्वसहमति से हम लोग का त्रिदिवसीय आंदोलन का ऐलान हुआ। और जो अंतिम चरण, जो तीन दिवसीय चरण फिर से बहत्तर घंटे का जो आंदोलन होगा, वो आंदोलन होगा नौ जून को। नौ जून को पूरे राज्य भर में मशाल जुलूस निकाला जाएगा और दस जून और ग्यारह जून लगातार दो दिन पूरे के पूरे 48 घंटा चक्का जाम, आर्थिक नाकेबंदी किया जाएगा। उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल के सभी नेतृत्वकर्ता शामिल थे और सर्वसहमति से हम लोग का त्रिदिवसीय आंदोलन का ऐलान हुआ। और जो अंतिम चरण, जो तीन दिवसीय चरण फिर से बहत्तर घंटे का जो आंदोलन होगा, वो आंदोलन होगा नौ जून को। नौ जून को पूरे राज्य भर में मशाल जुलूस निकाला जाएगा और 10 जून और 11 जून लगातार दो दिन पूरे के पूरे 48 घंटा चक्का जाम, आर्थिक नाकेबंदी किया जाएगा। पूरे पूरे jharkhand में सब चीज बंद रहेगा, कुछ भी नहीं चलेगा। हम लोग सोचे थे हमारा पिछला बहत्तर घंटा हम लोग का निर्णायक होगा, लेकिन ये त्रिदिवसीय आंदोलन अगर आज हम लोग को घोषणा करना पड़ा है तो ये हम लोग मजबूरन में किए हैं। ये सरकार हमें करने के लिए बाध्य कर रही है। अगर हमारी मांग सरकार मान जाती तो हम लोग नहीं करते, अभी भी अगर मान जाएगी तो हम लोग आंदोलन नहीं करेंगे। इसीलिए हम लोग शुद्ध रूप से छात्र हैं। हम लोग को कोई राजनीतिक से मतलब नहीं है, कोई पॉलिटिकल से मतलब नहीं है, किसी से कोई मतलब नहीं है, लेकिन राज्य महासंकट पे है। राज्य को तो खुद आगे आना ही होगा और राज्य को आगे आके बचाना ही होगा। और हम आज स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि जो साठ चालीस जो हकमार नीति है, काला कानून, यह महज वैकेंसी का लड़ाई नहीं है, यह महज नियुक्ति और रोजगार और नौकरी का लड़ाई नहीं है। ये स्पष्ट कर देना चाहते हैं jharkhand वासियों कि यह लड़ाई भ्रष्टाचार के जड़ को मिटाने का लड़ाई है। क्योंकि अंग्रेज भी बाहर के लोगों को आके नौकरी दिया देते थे, अंग्रेज भी बाहर के लोगों को बुला करके ठेके ठेके ठेका दिया करते थे, ठेकेदार बाहरी से बुला लेते थे, नौकरी करने वाले बाहरी को बुला लेते थे। उसी प्रकार अंग्रेज के ही रूप में ये सरकार भी बाहर से बुला करके यहाँ नौकरी दे रहे हैं, यहाँ ठेकेदार बना रहे हैं। इससे हम लोग को बचाना है। और जो भू माफिया आसपास राज्यों के जो भू माफिया हैं, वो तमाम भू माफियाओं का इस राज्य पे कड़ा नजर है लूटने को लेकर के। हम लोग को सतर्क रहने की जरूरत है। जो हम लोग सिंह बोगा को मानने वाले लोग हैं, मरंग बुरु को मानने वाले लोग हैं, जो पहाड़ पर्वत जल जंगल जमीन झरना को हम लोग देवता के रूप में मानते हैं, हम लोग उसको पूजा करते हैं। और ये लोग जिस पहाड़ को हम देवता समझते हैं उस पहाड़ को वो लोग गिट्टी समझता है, उस पहाड़ को लोग खनन समझता है और आय का स्रोत समझता है। तो जिस पहाड़ पर्वत जल जंगल जमीन झरना को हम पूजा करते हैं, मतलब हम वहाँ से उतना ही जमीन लेंगे जितना हमको जरूरत है, हम जंगल से उतना ही वृक्ष लेंगे जितना हमको जरूरत है, हम उतना ही झरना से या नदी से बालू या गिट्टी पत्थर उतना ही लेंगे जितना हमको जरूरत है। लेकिन ये लुटेरे माफिया लोग तहस।